वर्ण की शिद्यान्त की बैख्या करने के बाद वर्णों की क्या धर्म है उसके बारे में जानना होगा किस तरह से वर्ण शमाज को परभावित करता है जो शमाजास्त्र परतिष्ठा के बिद्यार्थियों के लिए महत्पुर्ण होगा कहा जाता है कि सभी वर्णों को समाज के लिए कार्ज करना है और सभी जीवों को इस तरह से देखना है कि उन्हें कस्ठ नहो शत्त की खोज में रहना है फिर भी इसके बारे में मनुरिशी का विचार है कि ब्रामन को शत्त की और जाना है ग्यान बाटना है और यग्र करना और करवाना है छत्त्रिय को शमाज की रक्षा करने के बारे में बतलाया गया यही उनका धर्म है ब्याइश्य को किर्सी कार्ज करना है पसु पालन करना है और ब्यापार को बढ़ाना है और शुद्र को इन तीनों वर्णों को देखना और शेवा करना है दूसरी बात यह है कि विश्म पितामह ने इन चार वर्णों के बारे में अपनी राई डी उन्होंने कहा कि ब्रामन को ग्यान का उपाशक होना है और शमाज में ग्यान बाटना है और शत्त की खोज में हमेशा रहना है उन्होंने शत्त्रियों के बारे में बतलाया कि शत्त्रियों को शमाज में जो गटनाई गटती हैं उनको देखना है और समाज की रक्षा करना है वैश को किर्सी कार्ज में लगने के लिए कहा गया है और वो इस तरह से कार्ज करें जिससे ब्यापार बढ़े उन्होंनों शुद्र के बारे में बतलाया कि शुद्रों को इन तीनों बढ़नों की शेवा करना है उन्होंने यह भी बतलाया कि शुद्र को धन संग्रह नहीं करना चाहिए क्योंकि अगर वो धन संग्रह करेगा तो तीनों बर्ग इनके अधीन हो जाएगा और वो पाप के भागी होंगे इसलिए उन्हें इन तीनों बर्णों की शेवा करना है इसके अतिरिक्त मारकेंड पुरान में देखा गया कि किस तरशे कौशिक ब्रहामन एक मांस बेचने वालों को देखा और आश्चर्ज चकित हुआ और उन्होंने पूछा कि आपका धर्म इस और मुखर हो रहा है वो एक महान शिकारी व्यक्टित वा करते थे वो शिकारी ने कहा कि ये मेरा धर्म है मांस बेचना और शिकार करना और इस तरह से कर्म के आधार पर मुझे इस तरह की कार्ज करना पड़ता है वो शिकारी इस तरह से उस ब्रहामन को समझाया और यही कर्म का शिद्यान्त के बारे में बतलाया कहने का तातपर्ज यह है कि पहले जो वर्ण बेवस्था हुआ करती थी वो कर्म के आधार पर आगे बढ़ी और आज उसी के अनुरू यह कार्ज चल रहा है और इन चार वर्णों की यही धर्म है और इस तरह से शमाज में ज्यान, रक्षा, जीवी का और शेवा समाज में इसकी नितांत आविशक्ता है यही उन चारों की धर्म ब्रवस्था है धन्यवाद, अब मैं आप से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा इस व्यूज को लाइक और सब्सक्राइब करें और शेयर करें धन्यवाद